दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं चौबीस बाई चवालीस twenty four cross forty four house plan की। जैसा कि आप स्क्रीन पर इस मॉडल को देख पा रहे होंगे, इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसका two D view, three D view, और यहाँ पर मैंने थ्री स्टोरी डिज़ाइन किया है मकान, और इसी को आज हम डिस्कस करेंगे। इसका फ्रंट फ्रंट व्यू की बात करें तो फ्रंट से आपको ये मकान ऐसा देख पाएंगे और साइड से ये क्लोज्ड ही होगा। मैंने यहाँ पर दो पेड़ लगा रखे हैं, आप यहाँ देख सकते हो। फ्रंट से आपका रोड होगा। थ्री साइड क्लोज्ड हाउस है 24 क्रॉस 44 में। इसी को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। हमारे एक सब्सक्राइबर थे, उनके कहने पर इस मॉडल को हमने आज डिज़ाइन किया है। उन्होंने बोला था सर मुझे 24 क्रॉस 44 का मॉडल चाहिए, तो उनके कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है। बहुत ही बेहतरीन मॉडल है, हम आपको पूरा डिस्कस करेंगे। उससे पहले हम आपसे गुजारिश जरूर करना चाहेंगे, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन दबाएं, इससे मेरे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। साथ ही साथ हमारे जो लेटेस्ट अपडेटेड वीडियो हैं, जो मैं पहले वीडियो क्रिएट कर चुका हूं, उन्हें भी आप वॉच करें, क्योंकि यहाँ पर मैं लगातार विभिन्न प्रकार के डिज़ाइन अपलोड करता रहता हूँ। तो चलो जो आज का टॉपिक है मुझे डिस्कस कर लेते हैं। तो ये है 24 क्रॉस 44 में डिज़ाइन। हमेशा की तरीके से हम इसको करना चाहेंगे आपके लिए ट्रांसपेरेंट। तो ट्रांसपेरेंट जैसे करते हैं तो ये देखिएगा पूरा ट्रांसपेरेंस थोड़ा कुछ ज़्यादा हो गया है और ट्रांसपेरेंसी में आपको ये मॉडल कुछ ऐसा देखने को मिलता है। ये आपकी जो वॉल्स हैं, दीवारें हैं, वो सब हाइड हो जाती हैं और अंदर का फर्नीचर वगैरह, गेट, डोर, विंडो, रेलिंग, ये सभी कुछ दिखती हैं। तो ये मॉडल जैसे ट्रांसपेरेंसी हम इसकी करते हैं रिमूव, ले आते हैं इसको ओरिजिनल पोजीशन पर, तो ये मॉडल आपके सामने दिखता है। फ्रंट की बात करूं, मैं सामने से आपको दिखा दूं जूम करके, ये आप मॉडल ऐसा देख पाएंगे। अगर ग्राउंड फ्लोर की बात करें तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है दोस्तों, आप देख पा रहे होगे फ्रंट से। और यहाँ से आपको एंट्री करना है, यहाँ से आप एंट्री करेंगे तो सबसे पहले आपको ये मिल जाता है एक ओपन स्पेस और ये मिल जाती हैं आपकी स्टेयर्स। ये देखिएगा, ये आपको ओपन स्पेस स्टेयर्स। अब इसके बाद यहाँ पर क्लोज्ड है ये, फिर एक आपको डोर मिलता है, यहाँ से डोर से एंट्री करेंगे तो ये आपको एक बेडरूम मिलता है। इस बेडरूम के लिए ये एक विंडो दिया है मैंने, और यहाँ पर दो साइड से, एक इस फ्रंट से गैलरी से डोर और एक उधर से डोर दिया है। ये आपका दोस्तों लेटरिन और बाथरूम है, जो देख पा रहे हो कंबाइंड इसका डोर मैंने यहाँ से दिया है। और ये वाला एरिया दोस्तों आपका किचन का एरिया है, इसका विंडो यहाँ पर बड़ा सा और डोर दिया है। अगर बात पीछे की बात करें तो पीछे भी आपको दो रूम बेडरूम बड़े से मिल जाते हैं। और यहाँ पर टोटल बात करें तो तीन बेडरूम आपका क्रिएट हो चुका है। तीन बेडरूम आपके मिलते हैं। ये आपका लेटरिन बाथरूम बड़ा सा, और ये आपका किचन का एरिया और यहाँ पर आपको ये ओपन स्पेस मिलता है। अगर हम बात करें फ्रंट की तो फ्रंट में भी आपको पार्किंग की पर्याप्त जगह मिलती है। यहाँ से स्टेयर्स है जो कि आपको ऊपर जाएगी और सभी चीज़ें यहाँ पर पूरा आपको पार्किंग के लिए खुला स्पेस मिल जाता है। तो ये 24 क्रॉस 44 का बेस प्लान है, मतलब ग्राउंड प्लान था। अब हम इसके फर्स्ट फ्लोर की बात करते हैं। जब हम स्टेयर्स के माध्यम से फर्स्ट फ्लोर पर आएंगे तो ये देखिएगा पीछे जो दोनों रूम थे वो सेम टू सेम क्रिएट किए हैं और यहाँ से लेटरिन बाथरूम हटा दिया, जो यहाँ पर एक रूम था वो हटा दिया। बस इस वाले पोर्शन को जो आपका जहाँ से स्टेयर्स जा रहा उसको मैंने डिज़ाइन किया है। फ्रंट में ये आप रेलिंग देख पा रहे होंगे दो से ढाई फीट का। तो ये इसका फर्स्ट फ्लोर है दोस्तों, जिसमें कि आपको दो बेडरूम मिल जाते हैं। अगर हम लास्ट फ्लोर की बात करें तो ये लास्ट फ्लोर है जिसपे मैंने चारों तरफ तीन से साढ़े तीन फीट का बाउंड्री और ये रेलिंग और ये स्टेयर्स को ढक दिया है जिसमें बरसात में पानी ना जाए, और इसका डोर और ये विंडो। फ्रंट में तीन विंडो दी है जिसमें वेंटिलेशन का कोई प्रॉब्लम ना हो। इस घर में वेंटिलेशन की आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर मैंने विंडोज़ और ओपन स्पेस का इस्तेमाल किया है। तो ये पूरा 24 क्रॉस 44 का House Plan हो गया। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करें और अगर आप कोई भी मॉडल बनवाना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके बताएं, हम आपके मॉडल को डिज़ाइन करेंगे। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को आप जरूर फॉलो कर लें और अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.